नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं STEEL AUTHORITY OF INDIA यानी SAIL के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं first number point total income की। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी बीस हजार सात सौ चौवन दशमलव सात पाँच करोड़ की। मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई इकतीस हजार एक सौ पचहत्तर दशमलव दो पाँच करोड़ की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम आई चौबीस हजार एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच एक करोड़ की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में इनकम 17% बढ़ती हुई नजर आ रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में टोटल इनकम में कमी होते हुए दिखाई देती है। बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में पंद्रह हजार छह सौ चार दशमलव जीरो सात करोड़ के एक्सपेंसेस थे। मार्च 22 क्वार्टर में अट्ठाईस हजार पाँच दशमलव दो आठ करोड़ के एक्सपेंसेस हुए और जून 22 क्वार्टर में तेईस हजार दो सौ पंचानवे दशमलव दो तीन करोड़ के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस उनचास प्रतिशत बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस घटते हुए दिखाई देते हैं। बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो देखते हैं fourth number point profit before tax को। जून 21 क्वार्टर में पाँच हजार दो सौ बारह दशमलव दो तीन करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में तीन हजार दो सौ अठहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और जून 22 क्वार्टर में एक हजार सैंतालीस दशमलव तीन जीरो करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं फिफ्थ नंबर पॉइंट की net profit for the period की, जो कि सबसे नीचे दिया गया है, यानी कंपनी का नेट प्रॉफिट। तो जून 21 क्वार्टर में तीन हजार आठ सौ संतानवे दशमलव तीन छह करोड़ के नेट प्रॉफिट थे। मार्च 22 क्वार्टर में दो हजार चार सौ अठहत्तर दशमलव आठ दो करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए और जून 22 क्वार्टर में आठ सौ चार दशमलव पाँच जीरो करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी नेट प्रॉफिट में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो हमें कंपनी के चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही कंपनी के प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो हमें काफी ज्यादा कमजोर होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कंपनी के रिजल्ट्स कमजोर आए हैं। धन्यवाद।